नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। हरियाणा सरकार की तरफ से हरिहर योजना शुरू की गई है, जिसके तहत पाँच साल तक के बच्चे जो लावारिस मिलेंगे उनकी देखरेख की जाएगी, उनकी संभाल जो है वो हरियाणा सरकार की तरफ से की जाएगी और पच्चीस साल तक की आयु जब तक उनकी होगी उनकी पढ़ाई लिखाई का खर्चा, रहने की व्यवस्था और नौकरी लगवाने की व्यवस्था सरकार की तरफ से की जाएगी। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। मेरे साथ हैं हरियाणा के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री ओ पी यादव। आइए बात करते हैं। यादव साहब, किस तरीके की ये योजना है, कैसे ये काम करेगी?
हरियाणा सरकार ने एक फैसला लिया है कि जो भी कोई लावारिस बच्चा इस प्रदेश में होगा जिसका कोई नहीं, उसकी हरियाणा सरकार होगी, मालिक होगी। उनको पच्चीस साल तक पढ़ाने का, खाने का, रहने सहने का सब खर्चा फ्री होगा। और पच्चीस साल के बाद जब वो पढ़ाई अपनी पूरी कर लेगा तो उसको pension भी दी जाएगी और उसको रहने के लिए मकान सस्ते ब्याज पर या बगैर ब्याज, और उसके बाद भी नौकरी के अंदर भी उनको आरक्षण दिया जाएगा नौकरी पाने के लिए।
तो ये सभी नौकरियों में आरक्षण होगा या किसी खास कैटेगरी में, जैसे सी और डी कैटेगरी, या फिर सभी?
ये आरक्षण केवल सी और डी कैटेगरी में होगा। उससे ऊपर यदि वो बच्चा कहीं कंपटीशन लड़ता है तो ये उसकी अपनी एफर्ट होगी।
एक और फैसला था कि पच्चीस साल से पहले अगर नौकरी उसकी लग जाती है तो जो उसकी सैलरी होगी उसको रिजर्व रखा जाएगा, बाद में उसको दे दिया जाएगा। वो क्या है योजना?
वो यही है कि अगर पच्चीस साल से पहले उसको नौकरी लग जाती है तो उसकी जो तनख्वाह होगी, सैलरी होगी, वो सरकार रिजर्व रखेगी और उसके बाद उसको किस्तों के अंदर वो जारी कर दिया जाएगा।
एक इससे पहले भी कुछ ऐसे बच्चे आए होंगे सरकार के संज्ञान में, कुछ बच्चों के लिए काम कर रहे होंगे, पहले का क्या कुछ आंकड़ा है और क्या स्थिति है?
इस प्रकार की बातें सरकार के संज्ञान में आई तो सरकार ने इनको ये कल ये कानून बनाया है। इसके सिवाय और भी कुछ बच्चे ध्यान में आए हैं जिनको हम लावारिस नहीं कह सकते, लेकिन उनके घर वाले भी जैसे उनको ना रखें, तो उनको भी हम प्राइवेट एन जी ओज़ को प्रोत्साहित करेंगे जो उनकी सेवा कर सके, जो किसी ना किसी तरह से विकलांगता का या आ, या यूँ कहो कि मेंटली डिस्टर्ब इस प्रकार के जो बच्चे हैं, वो हम ऐसी एन जी ओज़ को डेवलप करेंगे और उनके सुपुर्द करके उनसे उनकी सेवा करवाएंगे।
एक गंभीर समस्या और है, टी बी के कुछ मरीज हैं, कैंसर के हैं, एच I V पीड़ित हैं, उनके लिए pension योजना शुरू करने की आपकी योजना थी, वो कहाँ तक पहुँची है, क्या कुछ फैसला हो पाया है?
कैंसर पीड़ित और एच I we पीड़ित को pension देने की हमारी योजना है और सिद्धांतिक रूप से हमने उसका फैसला ले लिया है। और लेकिन कितने कैंसर पीड़ित हैं, कितने एच I we पीड़ित हैं, इसका एक कंक्रीट डेटा लेने के लिए हमने हेल्थ विभाग से मांग रखा है। दुर्भाग्यवश जब से हमने ये फैसला लिया है, इधर से कोरोना का कहर पिछली साल से देश में और पूरी दुनिया में चल रहा है, जिसके चलते स्वास्थ्य विभाग हमें वो डेटा अभी मुहैया नहीं करा पाया है।
एक बुढ़ापा pension की जो चुनाव से पहले वादा किया गया था इकतीस सौ आपकी तरफ से, आपकी गठबंधन में जो सर पार्टी है जजपा, उनकी तरफ से इक्यावन सौ का किया गया था। पीछे खबरें भी चली थी कि इकतीस सौ हो जाएगा। फिर आपने कहा था कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बैठक होगी, उसी में ये फैसला लिया जाएगा। कहाँ तक पहुँचा है?
आ, ये ठीक है, जो दो पार्टियों का हमारा गठबंधन है तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के ऊपर फैसला करके ही किसी चीज़ पर फैसला लिया जाता है। वो जैसे फैसला होगा आपके सामने आ जाएगा। अभी तो हमने ढाई सौ रुपये बढ़ा करके साढ़े बाईस सौ से और pension पच्चीस सौ रुपये की है।
एक और चीज़, गृह मंत्री अनिल विज से आपकी कल बैठक हुई है, बातचीत हुई है, क्या कुछ उसमें आपका एजेंडा था, क्या कुछ निकल कर आया है?
आ, मेरी अनिल विज जी से एक रूटीन की सौहार्द मुलाकात थी और मैंने उनसे अपने क्षेत्र के और अपने ज़िले की जो स्वास्थ्य से संबंधित, नगर परिषदों से संबंधित जो प्रॉब्लम्स थी, जो मांगे थी, उनके बारे में विचार किया था।
एक सवाल ये है कि इकतीस सौ pension का जो आपका वादा था, ये कब तक जनता माने कि आप पूरा कर देंगे?
आ, हमारा इकतीस सौ pension का वादा था और ये पाँच साल के अंदर हम पूरा कर देंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री ओ पी यादव से हमने बात की और सम्मान निधि योजना जो हरियाणा सरकार की तरफ से चलाई जा रही है उसे लेकर और जो पाँच साल तक की बच्चों के लावारिस बच्चों के लिए नई योजना शुरू की है उसे लेकर बात की। मैं हूं देवेंद्र।